वा रहे यूँ? उस फ्रॉट का भांडा फोल में ये देखिया आधा फोल हर शुकुर्वाण पुर्धान मंत्री नरेंद मोदी ने इंडियन चैंबर आफ कॉमर्स के पंचानवी वार्शिक बैठक के उद्खाटन सत्र को किया संबोधित कहा भारतिय अर्थववस्था को पृतिस पर्दी बनाया जाया साथी घरेलू आपूर्ति शंकला को भी किया जाया मजबूत मोदी सरकार के दूसरे कारकाल के एक वर्ष पूरा होने पर भाज़ा पाने शुरू दिया परिवार संपर का भ्यान प्रतेश अध्यक्स वतन देव सिंग ने कहा 20 जून तक चलने वाले इस अभ्यान में सेनिटाजर, मास्क और सरकार के उपलब्धियों को पहुचाया कराने का भी दिया निर्देश और अमर शहीद क्रांतिकारी पंडित राम परसाथ बिस्मिल की जैनती आज देश दे रहा है उन्हें विनम्र स्रधान जली नमस्कार मैं हूँ विजेश वास्तो अब समाचार विश्तार से विडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये आज प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कोलकलता इस्थित इंडियन चैंबर आफ कॉमर्स की 95 वार्षिक बैठक के उद्गाटन सत्र को संबोदित किया प्रधान मंतरी ने इस मौके पर कहा कि अब समय आ गया है जब भारतिय अर्थविवस्ता को कमांड और उनकी हालत से बाहर निकाल कर वैश्विक इस तरपर प्रतिस पर्धी बनाया जाए और घरेरू आपूर्ति शंकला को मजबूत किया जाए यह समय इंडियन एकोनामी को कमांड और कंट्रोल से निकाल कर प्लाग और प्ले की तरफ ले जाना है यह समय कंजर्बेटिव एप्रोच का नहीं है बल्कि आगे बढ़कर बोल्ड डिसिजन्स का है बोल्ड इन्वेस्टमेंट्स का है यह समय भारत में एक ग्लोबली कम्पिटिटिव डॉमेस्टिक सप्लाइच चेन तयार करने का है इसके लिए उद्योग जगद को अपनी मोजूदा सप्लाइच चेन के सभी स्टेक होल्डर्स को संकर से निकालने में मदद भी करनी है और वैल्यू एडिशन में उनकी हैंड होल्डिंग भी करनी है पुर्धान मंत्री ने उद्योग पतियों से आगे बढ़कर अर्थ वैवस्था के विमिन सेक्टरों में घोशित किये गए सुधारों का लाब लेने की भी अपील की अब तमाम सेक्टर्स खासकर कोल और माइनिंग के सेक्टर को अधिक कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए जो रिफार्म्स एनाउंस हुए हैं उसका फरफूर फाइदा उठाने के लिए उद्योग जगत आए आगे आएं मेरे युवा साथी आप आगे आएं साथी प्रदान मंतरी ने इस बात पर भी जोड़ दिया कि जब दुनिया कोरोना वाइरस महमारी से लड़ रही है भारत को इस संकट के वक्त में आप निर्भर बनाने के दिशा में काम करना चाहिए और इस मुसीबत के अवसर को भी बदलना चाहिए एक बड़ा काश हर भारतिय के मन में रहा है मस्तिस्क में रहा है यह काश क्या है काश हम मेडिकल एक्विप्मेंट के लिखेतर में हाथ मंदिर पर होते काश हम डिफेंस मैं इफेक्टरिंग में हाथ मंदिर पर होते हैं काश हम कोल और मिनराज के सेक्टर में हाथ मंदिर पर होते हैं काश हम एविएशन सेक्टर में भी हाथ मंदिर पर होते हैं ऐसे कितने साहरे कार्ष अंगिनत कार्ष अमेजा से हर भारतिये को जब जोड़ते रहे हैं जाथियों एक पहुंद बड़ी बज़र रही है कि बीते पांच-छे वर्षों में देश की नीती और रीती में भारत की आत्मन निर्भरता का लक्ष सर्वो परी रहा है अब कोरोना क्राइसिस ने हमें इसकी गती और तेज करने का सबक दिया है इसी सबक से निकला है आत्मन निर्भर भारत ब्यान पुर्धान मंत्री नरेंद मोदी ने ये भी कहा कि हाल ही में किसानों के लिए गए फैसलों में कृशी अर्थवरस्ता को गुलामी से मुक्त किया है एग्रिकल्टेर एकोनामिय को पर्सों की गुलामी से मुक्त कर दिया है सच्ची आजादी किसानों को मिली है अब भारत के किसानों को अपने प्रोड़क्ट अपनी उपच देश में कही पर भी बेचने की आजादी मिल गई है APMC Act, Essential Commodities Act उसमें जो संसोधन किये गए है किसानों और इंडस्टी के बीच पार्टनर्शिप का जो रास्ता खोला गया है उससे किसान और रूरल एकोनामिक काया कल्क होना प्या है इन फ्रैंसलों ने किसान को एक प्रोडूशर के रुप में और उसकी उपज को एक प्रोडूशर के रुप में पैचानती है भारते जिंदा पार्टी ने आज से परिवार संपर्क अभ्यान के शुरुवात की है प्रधान मंत्री की चिठ्ठी और उपलब्धियों का ब्योरा लेकर इस अभ्यान के अंतरगात पार्टी के दो-दो कार करता बूथ इस तर पर एक करोण घरों तक पहुचेंगे ये अभ्यान 15 जून तक चलेगा इस अभ्यान के शुरुवात लखनों में पार्टी के परदेश अधिक्ष स्वतन देव सिंग ने की उन्होंने मन कामिश्वर वार्ड के बूथ 153 से इसकी शुरुवात की सुधन देव सिंग ने लोगों को मोधी सरकार के उपलब्धियों से दर्ज प्रपत्र, सनिटाइजर और मास्क का वित्रण भी किया तीन तलाग महिनाओं का कानून बनाकर मुसिलिम महिनाओं का सम्मान देने के ताम किसे ने किया ताजय मोधी जीन नागरिक्ता संसोधन दिल को पास करके देश के अंदर अफगानिस्तान बंगला देश पाकिस्तान के अंदर जो हिंदू, सिख, इसाई, बध, जजयन, पार्सी पहुत्पूरन उप्तिनन होता था आज हिंदुस्तान के अंदर सम्मान से जीवन बेकिती स आज बहुत खुशी की बात है कि पूरे प्रदेश में उत्तर प्रदेश भारतियनता पार्टी के दोरा बूत, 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 बूत पर जाकर घरों पर जाकर पार्टी का परचार परसार किया गया है जिसमें प्रदेश की जो भी नीतिया हैं, प्रदेश की जो भी योजना Это उनको जन जन तक पहुचाने कारकम, और उसके साथ हईंगा signs नेथर, उसके के माननी प्रधान मंघ जी की दो योजना हैं, लागू की गई है, अंको पहुचाने का कारकम, आज माननी स्वतनदिश अप्रदीश अद्धैश का राहा हुचानू. बात है कि हमारे लखनाओं में मनकामे शरवार्ड में और बूत नंबर 158 और 153 पर माननी स्वतन देव सिंग जी जो हमारे प्रदेश अद्धेश हैं और हमारे माननी मुकेश सरमा जी जो हमारे नगर अद्धेश हैं उनके नित्रत में यह कारकम हुआ मोधी सरकार के दूसरे कारेकाल के एक वर्ष पूरे होने पर सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुशाने के लिए परिवार संपर्क अभियान का शुभारम चित्रकूट में सांसद आर के सिंग पटेल ने बूत बलदाओ गंज करवी से किया उन्होंने घर घर जाकर लोगों को प्रधान मंत्री का पत्र भेट कर उन्हें केंद्र सरकार की एक वर्ष के उपलब्धियों के बारे में जानकारी दी और लोगों से अनलॉक में सावधानी बरतने के साथी मास्क लगाने के लिए भी प्रेडित किया उन्होंने बताया कि भारती जन्ता पार्टी ने जो संकल्प अपने संकल्प पत्र में जन सामान के साथ साजा किये थे उन सभी संकल्पों को एक एक करके पूरा कर रही है वो हमारी सरकार माननी प्रदान मंती जी की अगवाई में माननी रच्छा मंती जी की अगवाई में माननी इग्रह मंती जी की अगवाई में कि ने जो महत्रपूर्ण फैटले लिये हैं उनको बताने का लोगों को उपत्रक है और गुकलेट है भाजापास जिला अध्यक्षिश चंद्रपकाश खरे ने बताया कि केंद्र की मोदी सरकार ने दूसरे कारगाल के एक वर्ष पूर्ण होने पर तथा मोदी जी के नितरत मे नए भारत के पुना निर्मार के स्वर्णिम छे वर्षों की गौरफ गाथा को जन जन तक संगठन के माध्यम से पहुचाया जाएगा 11 जून से 20 जून तक जिले के सभी 849 बूथों पर परिवार संपर्क अभियान का आज से शुबारंब हो गया है 11 में इस बार जब स्रकार बनी तो हमारी स्रकार बनी और राजसभा में भी हमारी संख्या लेही धेयर यह जो बहुत प्रतीक्षित काम थे वो सब करने के काम किये हमारी सरकार ने एक साल के अंदर राम मंदिर का मुद्दा हो उसको हल कर दिया तीन तलाक के मामले में बिल ले आए और 35 को समाथ किया धारा 370 को समाथ किया बहुत सारे काम किये गए इन एक साल की उपलब्धियों को बताने के लिए हमारी पार् पर लोग लगाए गए फिर भर बूत पर 849 बूतों पर लोग लगाए गए जो जाकर कि प्रतेग बूत में आज से इस काम को प्रारम करेंगे जानपूर में बच्चों के विवाद को लेकर दो समुदायों में खूनी संगर्श हो गया जिसमें दरजन बर से जादा लोग गायल हो गया सबी घायरों को उप्चार के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है और विवाद के दौरान आधा दरजन गल्ड़ितों के मकान में तोड़ फोड के बाद आग के हवाले भी कर दिया गया घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच कर मामले की जाच में जुड़ गई है जिला अधिकारी और पुलिस अधिक्षक भारी पुलिस फोर्स के साल घटना इस्थल पर पहुच निस्थती को नियंतरल करने में जुड़ गए गाउं में तनाव को देखते वे भारी पुलिस बल मौके पर तैनात कर दिया गया है. करेंगे उनकी सुरच्छा की विवस्था करेंगे और जिन लोगों ने हरकत किये उनके खिलाफ एनसे जैसी कड़ी कारवाई करेंगे जो कि उन्होंने बहुत बड़ी हर्कत कि ये कल शाम को ये बरेठी गाउं है यहां पर तालापी केनारे पर दो पक्षों के बच्चे एक प कर दोनों साइब के लोग आगे तो पहले तो सुला संजाता हो गया कि यहां फिर उसके बाद दूसरे पक्ति लोग हरीजन बस्ती पर चड़के आगे कापी मात्रा में कट्चे होकर आगे और अगजनी और तोड़फोड की घचना का रिच्ची पुलिस को सूचना हुई लोग तुनिशित कर रहे हैं कि जो लोग इस घचना के अंदर संग्यान लेते हुए इस घचना के अभियुक्तों के विरुद्ध सक्त कारवाई करने के निर्देश दिये हैं उन्होंने का है कि दोशियों के विरुद्ध गैंक्स्टर एक्ट तथा एनसे के तहट कारवाई की जाए इस प्रक्रम में स्थानिये सचो द्वारा बढ़ती गई लापरवाई को गंभीरता सिरुख अपनाते हुए उन्होंने सचो के विरुद्ध ततकाल विभागे कारव उन्होंने की कारवाई करने के निर्देश दिये हैं उन्होंने का है कि इस घटना के साथ पीड़ित परिवारों को मुखमंत्री आवास योजना के अंतरगत आवास उपलब्ध कराया जाए जाए बदायू पहुचे प्रदेश सरकार के चिकितसा स्वास्त राजमंत्री अतुल गर्ग और नगर विकास राजमंत्री महिश चंदर गुप्ता ने सहुक्त रूप से जिला अस्पताल की विवस्था का जाइजा लिया जिला अस्पताल के कुछ वाड़ों में अविवस्था मिलने पर नाराजगी जताते हुए उन्होंने विवस्था सुधाने की नर्देश दिये उन्होंने महिला अस्पताल में नवजात शिश्वों की मां को उपहार सुरूब कुछ धनराशी देते हुए उनका हाल चाल जाना और अस्पताल में मिलने वाली सुवधाओं की जानकारी भी हासिल की उन्होंने कहा कि कॉरोना से लड़ने की उत्तरप्रदेश सबसे अच्छी तैयारी है ल 1, L2, L3 के अस्पताल पूरे यूपी में तैयार है उन्होंने कहा कोई भी जिला नहीं बचा है जहां वेंटिलेटर वटूनेट मशीन ना पहुची हो अब हर जिले में कॉरोना मरीजों की जाच होगी पूरे विश्व में और पूरे भारत में इस समय कोराना का संकट आए हुआ है और उसमें कहीं ऐसा ना हो कि कुराना के संकट से लड़ते-लड़ते जो बाकी जो पीडित हैं मरीज हैं उनका इलाज ठीक से ना हो यह चिंता मुख्यमंत्री जी को है और उन्हो को देखने के लिए के टीनों स्वास्त मंत्रीयों को और जले में भीजने शुरू किया है हम लो को अषरी में जा यह देखने के लिए नोहां तो यहां पर कुराना के अलावा बाकी स्वास सेवाइ कैसे चल रही है उनको देखने के लिए आए पूरे विष्व के अंदर जो सबसे अची तयारी है वो केवल यूप की सबसे नंबर न तयारी है एक लाग दस हयार से जादे लोगों की विवस्ता यूप सरकार रवी तक कर पूरे यूप के अंदर कोई जिला ऐसा नहीं है कि जहां पर वेंटिलेटर मशीन ना पहुंची हो जो यहां पर अभी आपको दिखा लेंगे आपके साथ चल कर आप उसे देखना जिसमें 40 मिनट के अंदर रिपोर्ट आए जाई है कोई तयारी के अंदर कहीं कोई कमी अप राहत पैकच का ऐलान किया था जिसमें भारत के लोगों को कामकाच करने की सुभधा उपलब्द हो उद्योग शेत्र में छोटे बड़े और सुख्ष्म बंद पड़े उद्योगों को पुना उत्पादन की पट्रिप लाने के लिए आर्थिक पैकच दे कर उद्मियों को बताया कि प्रधान मंत्री के राहत पैकच से हमारे उद्योग को चलने में बड़ी राहत मिली है साथी श्रमिकों को काम भी मिला है वही जन्पत की बहुत ही महत्पूर्ण उत्पादन इकाई राइस मिलके युवा संचालक प्यूश अगर्वाल ने बताया कि कोरोना लाग मंत्री के दौरा जो इसमार स्केर के पैकच या जो हो पैकच रहात पैकच की घुशना करी देहिं है वह है कि प्रफारियों के लिए काफी हित में रहा है उससे हम लोगों को पैकच चलाने में काफी रहत मिली है मेराम क्यू शक्रवाल है और मैं यहां लखीम पुट की एक MSME यूनिट को जो एक 20 ला करोड रुपय का पैकेज दिया है जिसके अंदरगत जो भी इंडेस्टी लोगडाउन में बंद हो गई है या लोगडाउन के खानर ने जो भी उनको चलाने में या दिक्केते आई है उससे जो 20% on the loan outstanding जो जो भी इंडेस्टी ओनर को जो जो के रूप में तो वो उसको काफी मदद मिलने को है कि मदद के तोर पे जैसे चैचली कोई तक तो जो एकका कम्मी के एक्पेंसर्स होते है या या पीजिए एक्षिक भी इंडेस्टी को मदद मिलेगी लागडाउन ओवद हमें भारत सरकार दोरा मानिपरधान मंत्री जी दो द्वारा घोषित आर्थिक पैकच से हमारी बंद एकाईयों को पुना जोए बहुत चालू करने में सहायता मिली है। कि MSME के लिए घोषित आर्थिक पैकच से लाखों सूख्ष लगू और मध्यम एकाईयों के अलावा कुछूर उद्वागों को भी राहत मिली है। पुर्धान मंतर के ऐलान के बाद अब बिना गारंटी के लोन मिलने से उद्वावा मिलेगा। उन्हें ये भी कहा कि सौ से कम कमियों कर्मियों वाली कमपनियों में पंद्रह हजार तक की आए वालों और नियोकताओं का एपिएफ तीन महिने सरकार जमा करेगी। जो उद्वाव हमारे लॉक्टाउन में समाप्त हो रहे थे उनको पुनर जीवित करने के लिए ये एक सरहाईनी कदम उठाया है। उनकी दिक्वतों को मैसिस करते हुए जो हमारे मिनी सोक्षम उद्योग, जो मध्धम सानी की उद्योग, जो कुटीर उद्योग, जो ग्रह उद्योग, इस परकार के जो छोटे उद्योग जिनकी जो है सीमा बड़ी सीमित होती है व्यापार करने की, वो लॉक्डाउन में बि कुटी का कार किया है देने का और निश्चे तोर पर इससे जो है भारत वर्सका जो सुक्षम, मध्धम, कुटीर, ग्रह उद्योग, जो है पुनर्जीवित हो ग्रवासी श्रमिकों के लिए मन्रेगा योजना काफी कारगर सिद्ध हो रही है, बरेली जिले में हर रोज सैक् मन्रेगा में चक्रोड बनाने का काम किया जा रहा है, जिसमें चंडीगर दिल्ली उत्राखंड से आए श्रमिक काम कर अपनी जीविका चला रहे हैं, वापस आने के बाद गाउं में ही काम मिलने से ये श्रमिक काफी खुश है और प्रधान मंतरी नरिद मुदी का धन्यवा मेरा नाम इम्रान है, मैं दिल्ली में काम करता हूँ, लॉक्डॉन की बज़े से मेरा काम बंद हो गया था, इसलिए मैं गाउं आया हूँ, मुझे नरेगा में काम भरपूर मिला है, जिससे मेरे परिवार का खर्चा चला है, मेरा नाम बबलू बग से, रहने वाला डडूल चला नाम इन इसलिए मैं अपने घर आ गया, यहां पर नरेगा में काम करता हूँ, लॉक्डॉन के साथ काम कर रहा हूँ, इस से मेरा घर का खर्चा पानी सही चल रहा है, इस बज़े से मैं मोदी जी का आवारी हूँ, उन्सले उनकी बज़े से मुझे एक काम मेला, खर्च पाद्यान समस्यां से बड़ी राहत मिली है जिले के नौ विकास खंडों के लगबग तीन लाख एकिस हाजार पात्रकार धारकों को इसका लाब मिल रहा है जिले के नगर और ग्रामिन शेतर में राशन की दुकानों पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए लोगों के हाथों को सेनिटाइज करने के बाद पाउश मसीन पर अंगूठा लगवा कर राशन दिया जा रहा है लागडाउन के दौरान मजदूरी वा अन्य काम में दिक्कत होनी से प्रधान मंतरी गरीब करनार योजरा के अंतरगद मिल रहा निशुल कर राशन और चना गरीबों के चेहरों पर चमक पैदा कर रहा है राशन प्राप्त कर रहे गरामईनों ने बताया कि इस राशन से हमें बड़ी सहुलियत मिली है हमें खाने में कोई कमी नहीं होगी लोगों ने राशन मिलने के बार प्रधान मंतरी नरिन्द मोदी का आभार भीव्यक्थ किया उन्सकी भीव्यक्ण लेक पूरी खातरों कि भीवषी कि मा मैं राशन में बड़ी तो मुझे फिरी میں मिलन था कुरोना महामारी के चलते लागडाउन में सभी लोगों के वेवसाएं लगभखबंद हो गए थे ऐसे में केंदर सरकार ने लोगों को प्रधान मंतरी गरीब कल्यान अन्य योजना के तहत निशुलक राशन वितरित कर रही है प्रियागराज में अपरैल मई के बाद जून में भी लोगों को अनाज मिल रहा है ऐसे में गरीब और मध्यम वर्गे परिवार के लिए ये सरकार की बहुत सार्थक पहल है और लोग अनाज पाकर बेहत खुश है प्रियागराज की महिलाओं ने सरकार की योजना के तहट अन्य पाकर खुशी जाहिर की है साथी केंदर सरकार और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को धन्यवाद भी दिया है कि मेरा नाम इंदरा है मैं प्रियागराज के पास रहती हूँ मुझे लॉग डॉन में गल्ला पानी मिला हुआ है सरकार को धन्यवाद मारा नाम लाल मनी है हम इलाहबाद में परियाग रिट्वेशन के पास रहते हैं हमारा लागडाउन में गल्ला मिलता है फिरी मेरा नाम दल्ली है मैं परियाग राज में रहती हूँ और इस लागडाउन में मुझे गल्ला मिला है हमारा नाम नंकी देवी है लागडाउन में हमको सरकार से गल्ला मिलता है संकार को धन्यवाद प्रवासी मजदूरों को रोजगार देने के लिए आजम गर्जनपद में मुख्य विकास अधिकारी आनंद शुकला की अधिक्षता में 11 विभागों के साथ मन्रेगा योजना के तहट कारशला अफजित की गई जिसमें जन्पद के 11 विभागों को अपनी योजनाओं के साथ मन्रेगा की तहट प्रवासी मजदूरों को कार देने का लक्ष दिया गया मन्रेगा डी सी विवी सिंग ने बताया कि खुद मन्रेगा के तहट व्रहद इस तरपर कार कराया जा रहा है सरकार की मन्चा के अनरूप ज्यादा से ज्यादा प्रवासी मजदूरों को काम दिया जाए इस उद्देश से हमारे कन्वर्सेशन क्लाइंट डिपार्टमेंट को लक्ष दिया गया है जिसमें मुखरूप से PWD, सिचाय विभाग, उद्यानुविभाग, सहीद, कुल 11 विभाग शामिल है देश परोजगार के अवसर उखलग करना जाने के उनकी प्रवजना गई और इनके इसके लिए अभी हमारे आँ कारशाला आई आई करके को लिए तैनि दीर है करोना संकर काल में अपनी जान जोखिम में डाल कर लोगों की जान बचाने वाले मेडिकल स्टाफ के होस्नों को मजबूती देने के लिए कन्नौ जिलास्पताल में अखिर भारते व्यापार मंडल के पदादिकारियों ने अधिकारी डॉक्टर्स, स्टाफ, नर्स, वाड़ बॉय को सम्मानित किया और उनके द्वारा किये जा रहे कारियों की जम का सरहना की इस मौके पर अखिर भारते व्यापार मंडल के जिलाध ध्यक्ष अनिल गुपता ने बताया कि उनके संगठन के लोगों ने जिलास्पताल में कार्रत मेडिकल स्टाफ का सम्मान किया साथी कोरोना संकठ के समय में संकठ मोचन कहलाने वाले डौक्टरों के होस्नों को मद्बूती D है जन्पत कंडोज के जिला मुख्याले के जिलासताल में आकर के जो यहां का डाक्टर्स का नर्सेज का और सास्ट कर्यों का जो इस्टाफ है उसका अभिनंदर करके उनके वीच मिश्ठान वित्रन करके उनका फूल माला और अंग बस्त पहना करके हम लोग हार्दी का कोविड-19 को हराने के लिए प्रधान मंतरी मोधी ने सोशल डिस्टैंसिंग के साथ साथ अपने इम्यूर्टी सिस्टम को मश्बूत करने के भारत की पुरानी विद्या योग और आयोविद कायरगर साबित हो रही है प्रधान मंतरी से प्रविद होकर बरेली की मीना सुध कर रही है मीना सुधी के इस प्रयास से इन बच्चों को योग की बारी क्या सीखने को मिल रही है इन बच्चों का इम्यूर्टी सिस्टम भी मश्बूत हो रहा है योग गुरू संचालिका मीना का कहना है कि योग हमें स्वस्त बनाय रखता है और बीमारियों को दूर भगा योग के आसनों को अपना कर वीमारियों पर पाबू किया जा सकता है योग से immunity सिस्टम मजबूत कर सकते हैं और कोरोना जैसी महामारी से बच सकते हैं वही अना फैले के बच्चो का कहना है कि योग का भ्यास करके अच्छा लगता है और अपने आप को स्वस्तर बनाए रखने में मदद बिलती है मेनस ओंदी जिए उनके साथ मैं योगासन सिखाती हूं सीखती हूं खुद भी कुछ नहीं चीज़े उन से सीखने को मिलती है और बच्चों को यहां पे रोज कुछ नहीं सिखा के जाती है जैसा कि वेयाम और आसन तों सिखाती है साथ में साहित्य है और कला में भी रुची रखवाते हैं कि बच्चे कला भी सीखें उन्हें नई नहीं चीजें सिखाने का प्रेयतन करती हैं और मैं भी उनके साथ इसमें सहभागिता निभा रही हूँ पर सिर्फ मेरा योग कराने का उदेश है कि जो आज महामारी पूरे विष्व में चाहिए होई है कॉरोना वार्स वारिस जो दवाईों से भी काबू में नहीं आ रहा है और मेरे मन में ये विचार आया कि कॉरोना वारिस से लड़ने के लिए हमें सबसे पहले शरीर स्वस्त चाहिए वो सबसे बड़ी दवा है और स्वस्त शरीर के लिए योग और प्राणयाम से अच्छा कुछ भी नहीं है जो सारा विश्व मानता है कि योग ही एक ऐसी शक्ती है जो शरीर को स्वस्त कर सकती है हमारे कोरोना वाइरस में सबसे ज़्यादा फाइड करने के लिए प्र कुट कर भरना चाहते हैं ताकि वो स्वस्त रहें और पुरे देश के विदेशों में भी अपना नाम है और यहां परणाम करते हैं हमारी में आती है मीना सोंदी और कोरोना बारी बचने से में परणाम करते हैं और हमारा सरी सोचत रहें हम कोरोना से लड़ सकते हैं हमारी मे कि आने दे बता देंगे तुझे आई आसमा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है अब ना अगले वलवले है और ना अर्मानों की भीड़ एक मिठ जाने की हसरत अब दिले बिस्मिल में है लखनों में युवाओं के प्रणा सुरूत शहीद राम परसाद बिसमिल की जैनती के अवसर पर उनको श्रधानजली अर्पित की गई करांतिकारी शहीद राम क्रिशन खत्री के पुत्र उधे खत्री ने बताया कि राम परसाद बिसमिल के नेतरत में अंग्रेजों को चनौती देने के लिए फीली भी जिले के बिचपुरी और बंबरावली परताब गड़ के द्वारिकापुर काकुरी के ट्रेन एक्शन को अंजाम दिया गया था जिससे अंग्रेजी हुकूमते हिल गई थी राम परसाद बिसमिल को 19 दिसंबर 1927 को गुरकपुर जेल में फांसी दी गई थी आज के युवाओं को राम परसाद बिसमिल की आत्म कता जो मरने से पहले जेल में लिखी थी उससे प्रेणा लेकर देश को आगे बढ़ाना चाहिए बिसमिल जी की आच्चों की दिवस है उनको याद करते हैं हम लोग तो उनके लिए में ये चार पंक्तियां जो वही लोग उनलों की प्री रचना थी उसी में मैं प्रियोग करते वे आगे राम परसाद बिसमिल के लिए कहना चाहूंगा वक्त आने दे बता देंगे तुझे वह आसमा हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है कविता तो लंबी है लेकिन उसकी में अंतिम पंक्ति दे रहा हूंगा अब ना अगले वलवले हैं और ना अर्मानों की भीड एक मिठ जाने की हसरत अब दिले बिसमिल में है अब दिले बिसमिल में है सरफरोशी की तमनाव हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में ये लोग ऐसे गनिग आते थे ये चुनावती चैलेंज करते थे अंग्रेजों को कि तुम कितना जुल्म करोगे हम उने तुम झुका नहीं सकते हम तो लड़ते रहे हैं और बुलेटिन के अंत में प्रमुक समचार एक बार फिर रधान मंतरी नरिंद मोदी ने इंडियन चैमर आफ कॉमर्स की पंचानवी वार्शिक बैठक के उध्गाटन सत्रत को किया संबोधित कहा भारते अत्रवस्था को प्रतेस पर्दी बनाया जाए साथी घरे सतन देश सिंग ने कहा 20 जून तक चलने वाले सब्यान में सेनिटाइजर मास्क और सरकार के उपलब्धियों को पहचाया जाए का घर घर तक जॉन पूर में दले दुत पीड़न मामले पर मुखमंतरिन लिया संग्यान दोशियों के विर्द रासुका लगाने का दिया आदेश शाथी पीड़तों को ततकाल सहायता उपलब दिकराने का दिया निर्देश और अमर शहिद क्रामतिकारी राप पंडित राम प्रसाथ बिस्मिल की जैनती आज देश दे रहा है उन्हें विनम्बर शद्धान जिली तो बुलिटन में फिलाल इतना ही दीजासत नमस्कार